भारतीय किसान यूनियन करनाल द्वारा जगजीत सिंह राजा संधू को करनाल भारतीय किसान यूनियन युवा शहरी का प्रधान नियुक्त किया गया है। यह नियुक्ति भारतीय किसान यूनियन के प्रदेशाध्यक्ष गुरनाम सिंह के निर्देशानुसार पंद्रह अगस्त के अवसर पर की गई, जिसके चलते आज डेरा कार सेवा कलंदरी गेट में युवा अध्यक्ष बनाए जाने पर जगजीत सिंह राजा संधू का सिरोपा पहनाकर संत बाबा सूखा सिंह जी का महाराज द्वारा सम्मानित किया गया है। इस अवसर पर भारतीय किसान यूनियन करनाल के नेता जगदीप सिंह औलख ने मीडिया को जानकारी देते हुए बताया कि जगजीत सिंह संधू पहले भी भारतीय किसान यूनियन से जुड़े रहे हैं और बढ़ चढ़कर भारतीय किसान यूनियनों को कार्यक्रमों में हमेशा से हिस्सा ले रहे थे, जिसको देखते हुए करनाल जिले के युवा को कमान सौंपने का निर्णय लिया गया ताकि यह भारतीय किसान यूनियन युवा इकाई को मजबूत कर सके। आपको बता दें कि इस मौके पर जगजीत सिंह राजा संधू ने कहा कि वह पूरी ईमानदारी के साथ भारतीय किसान यूनियन की युवा इकाई का मनोबल बढ़ाएंगे और संगठन को मजबूती देने के लिए कार्य करेंगे। उन्होंने कहा कि जब तक केंद्र की सरकार कृषि के क्षेत्र में लाए गए तीन काले कानूनों का निरस्त नहीं करती है, तब तक किसान आंदोलन जारी रहेगा, जिसमें युवा बढ़ चढ़कर अपनी भागीदारी निभाएंगे। यहाँ हम आपको बता दें कि पिछले काफी अरसे से भारतीय किसान यूनियन संयुक्त मोर्चों के तत्वाधान में दिल्ली के बॉर्डर पर किसान बैठे हुए हैं और कृषि के क्षेत्र में लाए गए कानूनों को निरस्त करने की मांग कर रहे हैं, परंतु सरकार के साथ कई दौर भी बातचीत की गई है, लेकिन कोई समाधान नहीं निकल पा रहा है। आंदोलन को आगे बढ़ाने के लिए युवाओं को जिम्मेदारी दी जा रही है। उसी कड़ी में जगजीत सिंह राजा संधू को युवा इकाई का करनाल शहरी अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। देखिए एक रिपोर्ट।
नमस्कार, आप देख रहे हैं Samachar Express और ये तस्वीरें हैं करनाल के डेराकार सेवा की। यहाँ भारतीय किसान यूनियन के करनाल शहरी प्रधान चढूनी ग्रुप नियुक्त किया गया है। भारतीय किसान यूनियन के नेता जगदीप सिंह औलख मौजूद हैं। बाबा सुक्खा सिंह सिरोपा पहनाकर सम्मानित करते हुए ये तस्वीरें देख रहे हैं आप करनाल के डेराकार सेवा से। भारतीय किसान यूनियन द्वारा शहरी युवा प्रधान नियुक्त किया गया है।
दे रहे हैं अपनी तरफ से और इनसे आशा कर रहे हैं कि ये बेहतर काम करेंगे, युवा किसानों को जोड़ेंगे।
हाँ जी, क्या नियुक्त किया गया है? क्या
करनाल शहर से भाई जगजीत सिंह राजा संधू, ये लंबे टाइम से जब से ये आंदोलन चल रहा है तो इनकी ये भाई और इनकी सारी युवा टीम लगातार आंदोलन में हमारे सहयोग कर रहे थे। इस पूरे आंदोलन में पिछले नौ महीने से साथ थे। तो इनको कल हमने जो पंद्रह अगस्त पे और आज हमने इनको यहाँ पर सम्मानित करके इनको करनाल शहर का युवा प्रधान नियुक्त किया है। और यही उम्मीद करते हैं जैसे पहले दिन रात ये भाई और इनकी टीम मेहनत कर रही है, उससे ज़्यादा काम करेंगे और जितने युवा हमारे नौजवान साथी हैं करनाल से, उनको साथ में जोड़ेंगे और इस जो ऐतिहासिक आंदोलन है, इस संघर्ष को तभी जीत पाएंगे। युवा साथियों की इसमें एक अहम भूमिका है और इस टीम की भी अहम भूमिका थी। आज इसी को लेकर इनका मान सम्मान यहाँ करने के लिए डेरा कार सेवा इकट्ठा हुए हैं और बाबा जी की ओर से भी इनका मान सम्मान किया गया है और ये अपनी जिम्मेदारी जैसे पहले निभा रहे हैं, उससे भी दुगने जोश के साथ ही अगला अपनी जिम्मेदारी निभाएंगे।
हाँ जी, क्या प्राथमिकताएं रहेंगी आपकी?
सुरजीत सिंह जी, आप बताओ, आपको जो बनाया है
जी, जो मुझे इस लायक समझा है, हम अपनी जिम्मेवारी पूरी निभाएंगे जैसे आगे निभाते रहे हैं, और वो बढ़ चढ़ के मेहनत करेंगे। बस इतना।
और आपकी क्या प्राथमिकताएं रहेंगी भारतीय किसान यूनियन को शहर में लाने के लिए?
लोगों को जोड़ेंगे और जितने हमारे यूथ है उन्हें कहेंगे कि वो जागरूक होके हमारे साथ चलें, कंधे से कंधा मिला के चलें। रोटी सारे ही खाते हैं, अन्न खाते हैं, वो बी जे पी वाले भी कहीं खाते ही होंगे जो आजकल गलत बयानबाजी कर रहे हैं। हमारे इतने बुजुर्ग शहीद हो गए हैं, एक एक भी आदमी के बारे में उन्होंने ये नहीं बोला कि भाई गलत हुआ है।
जैसे भी जिला प्रदेश प्रधान ने कहा कि इतने लोगों को मरवा के क्या मिला किसान नेताओं को,
बताएंगे इन्हें जवाब मिलेगा, जब हम जीतेंगे तब बता देंगे। इनके जवाब हम देंगे ना, इन्हें अच्छे से देंगे। अभी आंदोलन ख़त्म थोड़ी हुआ है, अभी तो शुरू हुआ है, अभी तो हम कई साल चलाएंगे। इनका दो हज़ार चौबीस भी सारा खाली करके जाएंगे, नहीं यहाँ से भी हराएंगे।
मतलब इनको हरा के जाएंगे लोकसभा से, इनको हरा के जाएंगे लोकसभा से।
और हमारे वार्ड में ही रहते हैं खट्टर साहब, हमारे वार्ड में ही है, दूर थोड़ी है, प्रेमनगर से ही है और प्रेमनगर ही उनका घर है, वहीं पे मिलेंगे उन्हें, उनके मोड़ पे ही।
हाँ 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 हाँ
हाँ जी।
हाँ।
जो धनखड़ साहब ने टिप्पणी की थी घरौंडा में उस दिन के अंदर, उसका जवाब हमने मीडिया की ओर से भी और न्यूज़ पेपरों में भी दे दिया था। धनखड़ साहब से जो धनखड़ साहब कह रहे हैं इस आंदोलन की उपलब्धि क्या है, बड़ी लंबा हो जाएगी बात, उसमें यही है भाई आज इन्होंने ऐसे ऐसे कानून और भी बना के रखे हुए थे। बिजली अधिनियम दो हज़ार बीस तैयार था, पराली पे कानून लेके आए जिसमें एक करोड़ किसान के ऊपर जुर्माना था, वो यदि कानून पराली वाला भी रद्द हुआ है वो इस आंदोलन की वजह से है। इस आंदोलन की वजह से किसान इतना मजबूत हुआ है। आज आप मीडिया साथियों को भी पता है, आज किसान को अपना काम करवाने के लिए किसी एम एल ए मंत्री के जाके हाजिरी नहीं लगानी पड़ती, फ़ोन नहीं कराने पड़ते, सारा काम अफसरों पे खुद किसान मजबूत हुआ है। अभी हमारा मैच जारी है और इस मैच को हमारी दो ही मांगे लेके चले थे, इन कानूनों को रद्द करवाना और एम एस पी गारंटी, वो लेके आएंगे, उससे कम कुछ भी मंजूर नहीं है।